RANA YA NANA. अरे अहमद, यहाँ अकेले क्यों बैठे हो?
भाई आज तो कंप्यूटर के सर एब्सेंट हैं तो मैंने सोचा भाई मौसम अच्छा है तो एंजॉय करते हैं। अच्छा तुम ये बताओ कि तुम मुस्कुरा क्यों रहे हो?
<laughs>
अरे तुम मेरे सवाल का जवाब देने के बजाय कहकहे लगाने लग गए हो।
अरे कल कंप्यूटर के लेक्चर में सर ने हमें वॉइस टाइपिंग के बारे में सिखाया और लेक्चर के दौरान ऐसी कोई फ़नी फ़नी बातें हुई ना कि तुम भी हंस हंस के पागल हो जाओगे। दरअसल हम जो लफ्ज़ वाज़ेह नहीं बोलते थे और तलफ़्फ़ुज़ दुरुस्त अदा नहीं हो पाता था तो कंप्यूटर उसे कुछ और समझ लेता था और गलत लफ्ज़ टाइप हो जाता था। मिसाल के तौर पर मेरा एक दोस्त है मुराद राना, उसने अपना नाम वॉइस टाइप किया ना तो कंप्यूटर ने उसका नाम पता है क्या लिखा? मुराद नाना। <laughs>
अरे वाह! ये बहुत मज़े की बात है। <laughs>
अरे तुम क्या सोच रहे हो?
मुझे तुम्हारी बात से एक और ख़याल आया है।
अच्छा, क्या ख्याल आया? मुझे भी तो बताओ।
दरअसल मुझे ये ख़याल आया है जब दुनियावी ज़ुबानों में तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी इतनी अहमियत रखती है, इसी तरह कुरान जो कि अल्लाह की किताब है उसमें सही तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी किस कदर ज़रूरी होगी।
बिल्कुल यार, अभी कल ही की बात है कि अब्बू ने मुझे तजवीद के बारे में समझाया और ये हिदायत की कि हम नमाज में तिलावत तो तस्बीहात दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ से अदा करें।
बिल्कुल सही कहा अंकल ने। हमें भी मदरसे में यही तालीम दी गई थी और अब तो स्कूलों में भी तजवीद पर मेहनत की जा रही है।
जैसे अल्हम्दुलिल्लाह में अगर हम हा को हा में बदल दें और अल्हम्द पढ़ें तो इसका मायनी नाउज़ुबिल्लाह ये होगा कि सारा धुआं अल्लाह ताला के लिए है, जबकि अल्हम्दुलिल्लाह का मायनी है सारी तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं। इसी तरह कुल का मायनी है कह दीजिए, जबकि अगर इसे दुरुस्त अंदाज में ना किया जाए और कुल पढ़ा जाए तो मायनी होगा खाइए। इसलिए कुरान मजीद को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ना और इसके लिए तजवीद को सीखना ज़रूरी है।
बहुत अहम बातें बताई यार। हमने भी मदरसे में पढ़ा था कि तजवीद का इल्म बहुत ज़रूरी है। तजवीद की इस्तिलाह में कुरान मजीद की तलफ़्फ़ुज़ में गलती को लहन कहते हैं। फ़िक़्ह की रू से लहन जली यानी बड़ी गलती हराम है, जबकि लहन ख़फ़ी यानी छोटी गलती मकरूह है। अगर लहन जली इस नौइयत की हो कि इससे मायने भी बदल जाएँ तो नमाज़ टूट जाती है।
हाँ यार, बस अल्लाह तौफीक दे हमें कुरान की तजवीद सही करने की। अच्छा यार, मैं चलता हूँ, अब मेरी क्लास शुरू होने वाली है। चलो ओके, अल्लाह हाफिज़। चलो ठीक है, ओके, अल्लाह हाफिज़। वरत्तिलिल कुरआन तरतीला। और कुरान को ठहर ठहर कर पढ़ें।